और भाई संडे की सुबा कहा जा रहे हो अरे आप भूल गए क्या आज 27 अगर 2023 को शारी महर गार्डेन बे टाउन्शिप जनरल बॉडी के बोर्ट ओफ मेंबर्स का इलेक्शन है ओर नो मैं तो एकड़म भूल ही गया ये हाइट्स के मल्टी परपस हौल में है न जो स्विमिंग पूल के बगल में है सही पकड़े हैं अभी 9 बजे से शाम 5 बजे तक ही वोटिंग होगी जल्दी तयार होके वोट करिये वैसे कौन वोट कर सकता है? रेजिस्ट्री में जिनका नाम पहले है वो रेजिस्ट्री तो मेरे बभू के नाम है तो क्या मैं वोट नहीं कर सकता? सौरी बाइ लॉस में लिखा है कि फर्स्ट ओनर का स्पॉस फादर, मदर, सन या डॉटर जो 21 साल से बड़ा हो साथ में जितने भी को ओनर्स हैं वो भी वोट कर सकते हैं अच्छा तो फिर मैं बहू को ही बेचता हूँ अरे मिस्टर सुरेश वोट देने जा रहे हैं क्या? सही पकड़े हैं एक बात बताईए घर तो पिता जी के नाम है तो मुझे क्या डॉकिमेंट ले जाने होंगे? कोई भी आइदेन्टिफिकेशन डॉकिमेंट जैसे आधार कार्ड पैन कार्ड ड्राइविंग लाइसेंस वोटर आइडी या बैंक पास्बुक इसकी कलर कॉपी या फिर डिजिटल कॉपी भी चलेगी ये काफी राहत की बात बताईए आपने लेकिन कुछ एथोर्टी लेटर का भी जिक्र करा था एलेक्शन नोटिस में अरे हाँ वो तो मैं भूल ही गया बताना आप अपने पिता जी से एक लेटर पे और्थराइस करा लीजिए कि आप उनकी जगह वोट कर रहे हैं अरे तब तो गया मेरा वोट वो तो तीर्ट पे गये हैं अब लेटर कौन लिखेगा अरे परिशान क्यूं होते हो नोटिस में लिखा है न इमेल भी चलेगा एक इमेल ले लो उसी इमेल आईडी से जो की मेंबर्शिप फॉर्म में लिखे थे ये तो राहत की बात बताई आपने अभी पिता जी से बात करता हूँ और फिर आता हूँ वोट करने मिस्टर सुरेज वोट डालने चल रहे हो हाँ जनाब वही जा रहा हूँ और किसको वोट देंगे कुछ सोचा है वैसे मेहनत तो सभी की रही है बाकी अपनी अपनी समझ से हमको वोट देना है लेकिन ये तो बताओ मैं तो डेफो डिल्स में रहता हूँ तो क्या मुझे हाइट्स में भी लोगों को वोट देना होगा अरे भाई ऐसा नहीं है हमें अपने कलस्टर के कंटेस्टन में से दो को वोट देना है हाइट्स में हमें वोट नहीं देना वो हाइट्स वाले ही देंगे ये तो इलेक्शन नोटिस में लिखा था पढ़ा नहीं क्या आपने अच्छा क्या बता दिया नहीं तो मेरा मजाग बन जाता जल्दी चलो वोट करके नकी हो जाओ